हेलो बेटा, कल हम लोगों ने बात की थी डेवलपमेंट ऑफ intelligence की। आज हम लोग बात करेंगे role of physical and cultural correlation in intelligence. इसमें हम लोगों को ये देखना है कि जो बौद्धिक विकास है उसमें कुछ साइकोलॉजिस्ट ने ऐसे प्रश्न भी उठाए कि क्या जो व्यक्ति है उसका शारीरिक विकास उसके बौद्धिक विकास के साथ संगत है? यानी कहने का अर्थ है कि क्या जिस बालक की लंबाई, उसका वजन जल्दी जल्दी अगर बढ़ता है तो क्या उसकी बुद्धि भी उतनी ही जल्दी विकसित होती है या उतनी ही शीघ्रता से विकसित होता है? जिस व्यक्ति का शारीरिक विकास अगर रुक जाए या किसी रोग के कारण क्षतिग्रस्त हो जाए तो क्या उसकी बौद्धिक क्षमता भी घट जाती है या कम हो जाती है? ये जानने के लिए साइकोलॉजिस्ट ने कई स्टडी की। इसमें जो शारीरिक वृद्धि और बौद्धिक विकास जो रिलेशन है इसमें, ये देखने की कोशिश की गई। यानी कहने का अर्थ है कि साइकोलॉजिस्ट ने ये देखने की कोशिश की कि क्या बौद्धिक विकास और शारीरिक विकास के बीच में कोई संबंध है या हम उसे कार्य कारण संबंध मान सकते हैं। तो यहाँ इसके बीच में कोरिलेशन को देखने की कोशिश की गई। इसमें आ, कहें तो मनोवैज्ञानिकों ने कई रिसर्च किए और इससे रिलेटेड उन्होंने डाटा कलेक्शन भी किए और उन्होंने एनालिसिस भी की। तो यहाँ पहले हम लोग बात करेंगे बौद्धिक विकास के साथ दैहिक जो संबंध है कि नहीं है, पहले हम लोग उस पर चर्चा करेंगे। तो यहाँ पैटरसन 1930 की बारे में बात करूँ तो पैटरसन 1930 ने जो स्टडी की, उन्होंने अपनी स्टडी के आधार पे ये निष्कर्ष निकाला कि जब भी जो पर्सन होता है उसके शरीर की ऊंचाई और जो भार होता है उसका बुद्धि के साथ बहुत ही कम संबंध होता है, अकॉर्डिंग टू पैटरसन। यहाँ थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा आप लोग। पैटरसन ने जो स्टडी की थी उन्होंने अपनी स्टडी के आधार पे ये जो निष्कर्ष था उसको निकाला था कि जो व्यक्ति की शारीरिक ऊंचाई होती है और जो व्यक्ति का कहें तो भार होता है, जो उसका वजन होता है, उसके साथ बुद्धि का जो संबंध है वो काफ़ी कम होता है। वैसे जो दुर्बल बुद्धि के बालक होते हैं, यानी मैं यहाँ पर जिस उस ऐसे बालकों की बात करूँगी जिनका आईक्यू लेवल काफ़ी कम होता है, तो ऐसे जो बालक होते हैं उनके जो सिर होते हैं उसका आकार कहें तो बहुत ही छोटा होता है और साथ ही बड़े सिर ऐसे जो व्यक्ति होते हैं या ऐसे पर्सन होते हैं जिनके सिर का आकार काफ़ी बड़ा होता है तो वो तीव्र बुद्धि के माने जाते हैं, जबकि ऐसा है नहीं।
कुछ लोगों ने ऐसी स्टडी की और स्टडी में ये देखा कि लोग ये मानते हैं कि जिन जिन बच्चों के जो बुद्धि सिर का आकार है अगर वो छोटा है तो उनमें बुद्धि कम है। जिनकी सिर का आकार जो है, सिर का वो बड़ा है तो उनमें बुद्धि अधिक है। लेकिन ये माना नहीं जा सकता। इसी तरीके से हड्डियाँ, शारीरिक जो गठन है, जो फिजियोलॉजिकल जो फ़ंक्शन है, उनका विकास भी बौद्धिक विकास की क्षमता पर निर्भर करता है। लेकिन साइकोलॉजिस्ट ने इस पर भी जो स्टडी की, उसमें भी उन्हें यही मिला कि ऐसे पर्सन जिनकी शारीरिक जो गठन है, जो उनकी फिजियोलॉजिकल जो फ़ंक्शन है, जो उनकी हड्डियाँ, उनका आकार जो है, वो बौद्धिक विकास की क्षमता पर वास्तव में निर्भर नहीं होता। यह बात भी निश्चित सी है कि जब भी हम सेंट्रल नर्वस सिस्टम की अगर कोई कहें क्षति नहीं पहुंचाई जा रही है या शारीरिक बीमारी के कारण किसी बालक के बौद्धिक विकास पर कोई हानिकारक कोई प्रभाव नहीं पड़ रहा है तो ऐसी स्थिति में जो पर्सन है उसकी बुद्धि जो है सामान्य तरीके से चलती रहती है। एबरनेथी की अगर बात करें, एबरनेथी नाइनटीन थर्टी सिक्स की, तो उन्होंने एक स्टडी की जिसमें उन्होंने जो मेथड था वो अनुदैर्घ्य अध्ययन की के आधार पर उन्होंने बालकों की शारीरिक स्थिति और बौद्धिक विकास में जो स्टडी की, तो जहाँ जो अनुदैर्घ्य अध्ययन में किया गया बालकों की शारीरिक स्थिति और बौद्धिक विकास में जो संबंध देखने की कोशिश उन्होंने की, उसमें उन्होंने देखा कि जो व्यक्ति है या जो बच्चे हैं।
एबरनेथी नाइनटीन थर्टी सिक्स ने जो स्टडी की, उसमें भी उन्होंने यही पाया कि जो बालक की शारीरिक स्थिति है और जो उसका बौद्धिक विकास है, उसमें कहें तो जो धनात्मक सहसंबंध है वो पाया जाता है। लेकिन ये जो धनात्मक सहसंबंध है वो काफ़ी कम मात्रा में होता है। चौदह से पंद्रह वर्ष की जो एज होती है, इसमें ये संबंध जो है घटकर और कम हो जाता है। जो चौदह पंद्रह साल की बच्चे की एज होती है, इसमें जो उसका शारीरिक विकास है और जो बौद्धिक विकास है, उसका कहें सहसंबंध जो है वो घट जाता है। और प्रौढ़ावस्था की अगर मैं बात करूँ, एडल्सेंस एज की बात, एडल्टहुड की बात करूँ, तो उस कंडीशन में जो पर्सन होता है या व्यक्ति की ऊंचाई जो होती है, जो उसका भार होता है और जो बुद्धि में ये सहसंबंध है, लगभग बिल्कुल समाप्त हो जाता है। यानी शुरुआत में तो ये होता है कि <coughs> जो बच्चा है वो बढ़ रहा है, उसके साथ उसका बौद्धिक विकास भी हो रहा है, लेकिन जैसे जैसे बच्चा बढ़ना शुरू हो जाता है तो उसका शारीरिक जो ऊंचाई है वो बढ़ती है, उसका भार बढ़ता है, लेकिन बुद्धि जो है वो धीरे धीरे कम होने लगती है। कम होने का मतलब कि यहाँ जो सहसंबंध है वो कम होने लगता है। तो बुद्धि जो है उस तरीके से नहीं बढ़ती है और आपका जो शारीरिक विकास है वो एक एज में जा कर के लगभग चौदह पंद्रह से या अठारह साल की एज तक जा कर के वो लगभग आपका शारीरिक विकास रुकने लगता है।
और जो बौद्धिक विकास है वो आपका रुक जाता है। यहाँ एक्सपीरियंस जो होते हैं पर्सन के वो बढ़ने लगते हैं, व्यक्ति का अनुभव जो होता है वो बढ़ता है, इसीलिए इनके बीच का जो कोरिलेशन है वो लगभग समाप्त हो जाता है। तो यहाँ कहने का अर्थ है कि आपका जो प्रौढ़ावस्था है उसमें व्यक्तियों की जो ऊंचाई होती है, भार होता है, उसमें तो कोई वृद्धि किसी प्रकार की होती नहीं है। तो यहाँ बुद्धि के साथ इसका जो संबंध है वो बिल्कुल समाप्त हो जाता है। यही नहीं, जो शारीरिक वृद्धि है और जो बौद्धिक विकास की आ, कहें जो गति होती है उसमें भी मनोवैज्ञानिकों ने संबंध देखने की कोशिश की और इस संबंध को देखने के बाद उन्होंने ये निष्कर्ष दिया कि जो बालक होते हैं उनके शारीरिक विकास और जो बौद्धिक विकास है उसमें किसी प्रकार का कोई संबंध नहीं पाया जाता। इसीलिए शारीरिक विकास के आधार पर उनकी बौद्धिक क्षमता की भविष्यवाणी नहीं की जा सकती। ऐसा साइकोलॉजिस्ट का मत है कि जो शारीरिक विकास हुआ है उसके आधार पर हम किसी भी बच्चे की बौद्धिक क्षमता की बात नहीं कर सकते। यानी अगर हम बौद्धिक क्षमता की बात करें और शारीरिक विकास की बात करें तो कुछ ऐसे भी बच्चे होते हैं जिनकी लंबाई कम होती है, उनका भार कम होता है, लेकिन उनका बौद्धिक विकास जो है वो उच्चतम स्तर का होता है। तो यहाँ बौद्धिक विकास, शारीरिक भार और शारीरिक क्षमता के आधार पर हम बौद्धिक विकास के संबंध में किसी प्रकार की भविष्यवाणी नहीं कर सकते हैं। लेकिन इसी आधार पर जो साइकोलॉजिस्ट मैं नॉट की बात करूँ 1942 ने ये प्रमाणित भी किया है कि जो ब्रेन होता है, ब्रेन की जो कुछ आपकी इलेक्ट्रिकल जो वेव्स होते हैं और बौद्धिक विकास में एक तरीके का घनिष्ठ सा संबंध होता है। जो उन्होंने स्टडी किया तो उन्होंने अपने स्टडी के आधार पर ये बताने की कोशिश की कि जो पर्सन ऐसा है जिसका मस्तिष्क की जो उसकी विद्युतीय तरंगे हैं, जो ब्रेन इलेक्ट्रिकल वेव्स हैं, उसका जो बौद्धिक विकास है उसके साथ उसका घनिष्ठ संबंध होता है। उन्होंने आठ वर्ष के जो बच्चे थे उनको लिया, यानी आठ वर्ष के उन्होंने चालीस बच्चों को लिया अपनी स्टडी के लिए, और स्टैनफोर्ड जो बीने टेस्ट था उसको और साथ ही कहें तो इलेक्ट्रोसेफेलोग्राफ था उसको, उसकी सहायता से उन्होंने मेजरमेंट करना शुरू किया। यानी स्टैनफोर्ड जो बिने इंटेलिजेंसी टेस्ट था उन्होंने उन चालीस बच्चों पे एडमिनिस्ट्रेट किया, साथ ही इलेक्ट्रोसेफेलोग्राफ ग्राफ था उसकी सहायता से उन्होंने जो बृहद मस्तिष्क था, जो फोरब्रेन था, उसकी क्रियाओं का उन्होंने मेजरमेंट किया। यानी सबसे पहले उन्होंने चालीस बच्चों को सब्जेक्ट के रूप में लिया, उस पर उन्होंने स्टैनफोर्ड बीने जो टेस्ट था उसको एडमिनिस्ट्रेट किया। एडमिनिस्ट्रेशन के बाद उन्होंने जो इलेक्ट्रोसेफेलोग्राम था उसकी सहायता से जो ब्रेन की इलेक्ट्रिकल रिकॉर्डिंग थी वो की। तो यहाँ इलेक्ट्रिकल रिकॉर्डिंग के बाद उन्होंने जो निष्कर्ष निकाला, उन्हें ये मिला कि जो व्यक्ति है या जो बच्चे थे, उनके जो ब्रेन की एक्टिविटीज़ थी, जो मस्तिष्क की क्रियाएँ थी, उसमें बुद्धि में महत्वपूर्ण धनात्मक सहसंबंध दिखाई दिया। साथ ही जो बारह वर्ष के बालक थे, उनमें ऐसा नहीं पाया गया। तो उन्होंने काफ़ी कहें तो जो ये शोध किया इस पर और जो मनोवैज्ञानिक थे, उन्होंने शोध करने के लिए प्रेरित भी किया। और इस आधार पर उन्होंने ये देखने की कोशिश की कि क्या जो ब्रेन मैपिंग की जा रही है, जो इलेक्ट्रिक मैप वेव्स की, इस इलेक्ट्रिक जो वेव्स की मैपिंग हो रही है, उसके दौरान क्या व्यक्ति में जो बुद्धि है उसका मेज़रमेंट किया जा सकता है? तो हाँ, इसका मेज़रमेंट ज़रूर किया जा सकता है। ऐसा मिला भी और स्टैनफोर्ड बिने जो टेस्ट एडमिनिस्ट्रेट किया गया, उसके आधार पर जो उन्होंने टेस्ट की मेज़रमेंट किया, उसके आधार पर उन्होंने बताया भी कि जो हमारा फोर ब्रेन है वो आ, कहें तो बुद्धि में जो कहें तो बुद्धि में और आपके फोर ब्रेन के बीच में जो रिलेशनशिप थी वो काफ़ी धनात्मक पाए भी गए। ठीक है, यहाँ बात हमने physical डेवलपमेंट की की। अब हम बात करेंगे आपकी intelligence जो development of intelligence in cultural correlation. तो यहाँ जो कल्चरल कोरिलेशन है आपकी intelligence के डेवलपमेंट में, अगर हम उसकी बात करें तो इस संदर्भ में कहें तो एक प्रश्न ये भी उठ जाता है कि क्या बुद्धि परीक्षण सांस्कृतिक प्रभावों की पर आधारित होता है। यहाँ कुछ ऐसे भी आपके टेस्ट जो हैं वो उनको भी एडमिनिस्ट्रेट किया गया था जो कल्चर कल्चर फ्री होते हैं, यानी सांस्कृतिक मुक्त बुद्धि परीक्षण भी होते हैं। तो यहाँ कोशिश यही की गई कि जो बुद्धि परीक्षण आपके सांस्कृतिक प्रभावों से पर आधारित होते हैं या सांस्कृतिक प्रभाव से जो मुक्त होते हैं, उन्हें भी एडमिनिस्ट्रेट किया जाए और उनके आधार पर मेजरमेंट किया जाए। तो यहाँ कहने का अर्थ है कि क्या उच्च स्तरीय सामाजिक आर्थिक स्थिति और शैक्षणिक दशाओं में जो रहने वाले बच्चे होते हैं, उनकी जो बुद्धि होती है वो काफ़ी अधिक होती है। ऐसी स्थिति से संबंधित जो समस्या है कई प्रकार की हो सकती है। यानी कहने का अर्थ है कि ऐसे बच्चे जो आ, कहें तो मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं या लोअर लोअर क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं या हायर क्लास फैमिली से जो बिलोंग करते हैं, तो यहाँ जो हायर क्लास फैमिली से जो बिलोंग करते हैं उनके पास बुद्धि ज़्यादा होगी क्योंकि उन्हें वो कल्चर मिल रहा है, या मिडिल क्लास फैमिली के जो बच्चे हैं उनके पास बुद्धि कम होगी, या जो लोअर क्लास फैमिली से रिलेटेड बच्चे हैं तो उनमें बुद्धि कम होगी। इसका मेजरमेंट करने के लिए साइकोलॉजिस्ट ने जो है स्टडी करना शुरू किया और ये देखने की यही कोशिश की कि क्या ऐसी सिचुएशन होती है, यानी ऐसी समस्या जहाँ पर कहें तो स्थिति से संबंधित समस्या। तो यहाँ हम कहें कि जो स्टडी हो रही है ये, इस पर स्टडी में ये जो मिला कि जब हम किसी भी व्यक्ति की अगर बुद्धि परीक्षण करते हैं, यानी कोई भी जो आपकी बुद्धि परीक्षण या एडमिनिस्ट्रेट किए जाते हैं, तो उसमें जो सब्जेक्ट हम इंक्लूड कर रहे हैं, जिन सब्जेक्ट को हम इन्वॉल्व कर रहे हैं, वो आपके शहर से हैं, बिलोंग कर रहे हैं, गाँव से हैं, धनी से परिवार से हैं, निर्धन परिवार से हैं, तो ऐसे बच्चों की जब टेस्ट लिए जाते हैं तो वहाँ पर जो शहरी बच्चों की बालकों की अगर बात करें, जो शहरी बालक हैं, उनमें जो बुद्धि लब्धि होती है वो ग्रामीण जो बालक होते हैं उनकी बुद्धि लब्धि से अधिक मिला। ऐसा साइकोलॉजिस्ट का मानना था कि जब हम शहर और गांव के दोनों बच्चों का हम मेजरमेंट करते हैं तो मेजरमेंट के दौरान हमको ये मिला कि जो गांव के बच्चे होते हैं उनकी आईक्यू लेवल जो है वो कम मिली आ, उनकी अपेक्षा है जो शहर में रहने वाले बच्चे हैं। इसी तरीके से ये देखा गया कि जो धनी परिवार के बच्चे होते हैं वो निर्धन परिवार के बच्चों की अपेक्षा अधिक बुद्धिमान पाए जाते हैं। लेकिन इस तथ्य को कहें पूर्ण रूप से हम ये नहीं कह सकते कि ऐसी कंडीशन होगी। हाँ, फिफ्टी परसेंट से चांसेस हो सकते हैं, बट पूर्ण रूप से हम ये नहीं कह सकते। जैसे स्टडी मिल रही है, कुछ आलोचनात्मक इसके भी वर्णन किए गए हैं और जो स्टडी मिली है उसमें भी कुछ आलोचनाएं हुई हैं कि ऐसे जो तथ्य उनमें ध्यान रखते हुए ये शक होने लगता है कि जो अचीवमेंट टेस्ट है, जब हम भी हम अचीवमेंट टेस्ट एडमिनिस्ट्रेट करेंगे तो शहर के और जो धनी परिवार के बच्चे हैं उनको ध्यान में रख कर के अगर हम कर रहे हैं तो ऐसे जो बच्चे हैं उनका जो कहें टेस्ट एडमिनिस्ट्रेट किए जा रहे हैं उनके लिए ही उपयुक्त हो पाते हैं। तो कुछ ऐसे भी साइकोलॉजिस्ट हैं जिन्होंने ये देखने की कोशिश की कि अधिकांश जो आपके टेस्ट एडमिनिस्ट्रेट किए गए हैं उनका निर्माण कहें तो विशेष प्रकार के जो संस्कृति है बच्चों की, जिस इन्वायरमेंट उनको दिया जा रहा है, जो कल्चरल उनको इन्वायरमेंट दिया जा रहा है, जो सोशल इन्वायरमेंट दिया जा रहा है, उसी के संदर्भ में किया जाता है। तो यहाँ उपलब्धि जो शाब्दिक परीक्षण है उनका विश्लेषण करने से ये पता चलता है कि प्रत्येक परीक्षण जो निर्माता है एक विशेष संस्कृति से प्रचलित जो व्यापक आपके सामाजिक मूल्य होते हैं, जो सोशल वैल्यू होते हैं, उनको स्वीकार करके उन्हीं से संबंधित वो प्रश्नों को अपने टेस्ट में कहें तो इन्वॉल्व करता है। जो एकांश होते हैं उनमें वो इन्वॉल्व करता है। इसीलिए जो ऐसे परीक्षण होते हैं या ऐसे परीक्षणों की जो सामग्री होती है उसी संस्कृति से ली गई है, तो उन संस्कृति के विकसित जो में जो बच्चे रह रहे हैं तो वैसे बालकों की जो बुद्धि लब्धि है उन बालकों की अपेक्षा अधिक मिलेगी ही। तो यहाँ कहने का अर्थ है कि जब भी हम टेस्ट डेवलप कर रहे हैं तो टेस्ट डेवलप करते समय हमने उसी कल्चर को लिया है, उसी कल्चर के अकॉर्डिंग हमने जो टेस्ट है उसको एडमिनिस्ट्रेट किया है, वैसे ही एकांशों को रखा है। तो उस इन्वायरमेंट के लिए ही मैंने उस वैसे बच्चों के लिए एकांश को तैयार किया है। तो जाहिर सी बात है कि वहाँ की जो बुद्धि लब्धि है वहाँ अन्य बालकों की अपेक्षा अधिक मिलना स्वाभाविक है। ठीक है, तो यहाँ ये बिल्कुल कहें तो स्पष्ट हो जा रहा है कि जो विशिष्ट संस्कृति पर आधारित आपके परीक्षण होते हैं उनके उनके द्वारा हम केवल उसी संस्कृति के जो विकसित होने वाले अनेक प्रकार के जो व्यक्तियों की बौद्धिक योग्यता है उसकी तुलना कर सकते हैं। लेकिन उसी टेस्ट को हम अगर किसी दूसरे पर्सन पर एडमिनिस्ट्रेट कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है कि वहाँ आईक्यू लेवल या अचीवमेंट जो टेस्ट किए जा रहे हैं तो अचीवमेंट लेवल भी आपका डाउन ही मिलेगा।
तो यहाँ हम ये कह सकते हैं कि जो आपकी अलग अलग कल्चर में रहने वाले बच्चे हैं या अलग अलग कल्चर में रहने वाले पर्सन हैं, व्यक्ति हैं तो उनकी तुलना हम एक ही बुद्धि परीक्षण के आधार पर नहीं कर सकते। क्योंकि जो भी हम टेस्ट डेवलप कर रहे हैं तो टेस्ट चाहे intelligence टेस्ट हो, अचीवमेंट टेस्ट हो, एनीथिंग, तो यहाँ जो टेस्ट डेवलप किए जा रहे हैं उस टेस्ट को डेवलप हम उसी इन्वायरमेंट, उसी कल्चर के अकॉर्डिंग हम डेवलप कर रहे हैं। तो उस कल्चर के अकॉर्डिंग हमने आइटम्स भी रखे हैं टेस्ट में। तो वो जो टेस्ट हम एडमिनिस्ट्रेट करेंगे तो वहीं के बच्चों के लिए अगर हम कर रहे हैं या वहीं के पर्सन के लिए अगर हम एडमिनिस्ट्रेट कर रहे हैं तो वहाँ पे जो हमारा रिजल्ट होगा वो हमारा वैलिड होगा, साथ ही रियलेबल भी होगा। बट अगर हम उसी टेस्ट को किसी दूसरे कल्चर में हम एडमिनिस्ट्रेट करने की कोशिश कर रहे हैं तो यहाँ कल्चरल जो इफेक्ट है वो सीधा हमारे टेस्ट पे पड़ता है। तो यहाँ हम कंपेरिजन नहीं कर सकते, उस टेस्ट के, के द्वारा हम कंपेरिजन नहीं कर सकते। यानी जो अलग अलग संस्कृति के हैं, सेपरेट कल्चर है, तो सेपरेट कल्चर है तो वहाँ के बच्चे भी आपके उसी के अकॉर्डिंग बिहेव करेंगे। तो वही आइटम्स हम दूसरे कल्चर के बच्चों पर जब हम एडमिनिस्ट्रेट करते हैं तो वहाँ जो भी आपका intelligence टेस्ट होगा वो आपका वैलिड नहीं होगा, क्योंकि ऐसे कहें तो जो कंपेरिजन किए जा रहे हैं वास्तव में बुद्धि परीक्षण का आधार वो नहीं है। यहाँ ध्यान ये भी रखना है कि जब भी हम कोई टेस्ट एडमिनिस्ट्रेट कर रहे हैं तो ग्रामीण संस्कृति के जो बच्चे हैं, अगर हमको ग्रामीण संस्कृति के बच्चों का मेजरमेंट करना है तो उन बच्चों को ध्यान में रखते हुए हम कोई बुद्धि परीक्षण खुद से तैयार करें और उसको यूज़ करें, तो वो जो टेस्ट होगा वो ग्रामीण में रहने वाले, जो गांव के रहने वाले बच्चे हैं उनकी बुद्धि लब्धि का वो मेजरमेंट कर सकता है। लेकिन अगर वही टेस्ट हम शहरी बच्चों पर करना शुरू कर दें तो वहाँ पर वही टेस्ट जो एडमिनिस्ट्रेट कर रहे हैं हम ग्रामीण बच्चों के लिए, उसी टेस्ट को अगर हम शहरी बच्चों पर एडमिनिस्ट्रेट करेंगे तो उनकी आईक्यू जो लेवल है वो बढ़ी हुई हमको मिलेगी। यानी ये कह सकते हैं कि जो कल्चरल जो कल्चरल कॉन्टेक्स्ट है, तो कल्चरल कॉन्टेक्स्ट के जो रीज़न है वो आपको सीधा दिखाई देने लगेगा यहाँ पर। यानी जो भी बुद्धि बुद्धि परीक्षा परीक्षण आपके होंगे एक तरीके से उसमें पक्षपात दिखाई देने लगेगा, क्योंकि हमने टेस्ट में जो है वो डेवलप किया है ग्रामीण बच्चों के लिए और हम एडमिनिस्ट्रेट कर रहे हैं ग्रामीण बच्चों और शहरी बच्चों दोनों का कंपैरिजन करने में। तो वो जो ग्रामीण बच्चे हैं उनका आईक्यू लेवल तो उससे मेज़र हो रहा है, लेकिन वहीं अगर हम उसी टेस्ट को एडमिनिस्ट्रेट कर रहे हैं शहरी बच्चों के लिए तो वहाँ उनका आईक्यू लेवल बढ़ा हुआ मिल रहा है। तो यहाँ हम इसी टेस्ट से एडमिनिस्ट्रेट करके हम कभी कंपेरिजन नहीं कर सकते, यानी यहाँ कंपेरेटिव स्टडी उस टेस्ट के से नहीं की जा सकती है। तो ये जो घटना है कहें तो बौद्धिक विकास की सांस्कृतिक संबंधी जो फैक्टर है उसका इफेक्ट पड़ रहा है, यानी जो उसमें डिफरेंसेस आएंगे आपके वो सीधा आपके कल्चरल फैक्टर हो जाएंगे।
क्योंकि बुद्धि परीक्षण की दृष्टि से कोई भी व्यक्ति एक विशिष्ट बौद्धिक स्तर पर पाया जाता है और वहीं दूसरे परीक्षण की दृष्टि से वही व्यक्ति दूसरे भिन्न स्तर पर दिखाई देगा। तो यहाँ निष्कर्ष रूप से ये कहा जा सकता है कि जो अलग अलग कल्चर में जो पर्सन रह रहा है, उसका बौद्धिक व्यवहार, सांस्कृतिक जो संदर्भ है, उसमें ग्रहण जो कर रहा है, उसके आधार पर उसमें सांस्कृतिक भिन्नता होती है और उसी के आधार पर उसकी बुद्धि भी डेवलप होती है। तो यहाँ हम एक ही टेस्ट के द्वारा कंपेरिजन अगर हम कर रहे हैं तो ये कहें तो एक तरह से गलत होगा और इनवैलिड हमारा टेस्ट जो रिज़ल्ट भी होगा वो भी हमारा इनवैलिड ही होगा। यहाँ अगर हम बात करें स्टैनफोर्ड बिने टेस्ट की, जो स्टैनफोर्ड बुद्धि परीक्षण था, साथ ही वेक्सलर जो बुद्धि परीक्षण है, अगर दोनों के हम सांस्कृतिक आधारों पर अगर हम उसका मेज़रमेंट करें तो ये आपका सेपरेट रिज़ल्ट देने वाला होगा, क्योंकि ये दोनों जो परीक्षण है, इसमें पाया गया है कि जिन बालकों में आपकी सामाजिक आर्थिक स्थिति जो होती है, जितनी अच्छी होती है, उनकी बुद्धि लब्धि भी उतनी ही अधिक पाई जाती है। लेकिन ये जो घटना है बिल्कुल कहें तो स्वाभाविक पूर्ण रूप से प्रतीत नहीं होती, क्योंकि जो व्यक्ति उच्च स्तरीय बौद्धिक क्षमता का होता है, वो सरलतापूर्वक उच्च स्तरीय सामाजिक आर्थिक या जो शैक्षिक स्तर है, उसको प्राप्त कर लेता है। लेकिन जहाँ पर आर्थिक या सामाजिक स्थिति अगर कहें तो लोअर है, कम है तो वहाँ पर वो जो एजुकेशन है, जो उच्च उच्च स्तरीय उसकी सामाजिक स्थिति है या उच्च स्तरीय जो शैक्षणिक क्षमता है, वो उसको प्राप्त करने में कहें तो एक प्रकार का जो बालक है, जो आपका निम्न स्तरीय बालक है, उसको ज़्यादा संघर्ष करना पड़ता है। तो इस संघर्ष की स्थिति में वो जो बच्चा है, वो पूर्ण रूप से कहें तो उसका आईक्यू लेवल अगर डेवलप हो जाए तो ये पॉसिबल नहीं हो पाता है। तो ये जो टेस्ट है, इस टेस्ट से मेजर किया जा सकता है कि पर्सन किस सिचुएशन से गुजर रहा था, उसकी बौद्धिक जो स्थिति है वो कहाँ तक पहुँची है। फिलहाल हम लोग बात करते हैं अब स्टैनफोर्ड बिने टेस्ट की। तो ये जो स्टैनफोर्ड बिने टेस्ट है, ये वास्तव में कहें तो जो हम अगर क्लिनिकल व्यू से अगर इसको हम देखें तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण भी है, क्योंकि पहले तो ये जो बिने टेस्ट है, है ये एक ऐसा स्टैंडर्डाइज्ड intelligence टेस्ट है जिसकी ओर साइकोलॉजिस्ट का ध्यान गया और जो टेस्ट है वो भी समय समय पर इसमें रिवीजन भी होता गया। तो ये कहें तो काफ़ी कहें उत्तम हो गया है और काफ़ी अच्छा हो गया है पहले के अकॉर्डिंग। तो इसमें जो बात कर रहे हैं हम लोग बिने की, तो यहाँ अल्फ्रेड बिने जो थे उन्होंने थियोडोर साइमन के साथ मिलकर के ये जो टेस्ट डेवलप किया था, उन्होंने फ्रेंच सरकार सरकार से एक मानसिक रूप से जो आपके दुर्बल बालक होते हैं, यानी मेंटली जो रिटायर्ड जो बच्चे थे, उनकी पहचान करने के लिए उन्होंने इस टेस्ट को डेवलप किया था। और जो उन्होंने इसमें कहें तो 1905 में इससे डेवलप किया गया था और बीने साइमन मापनी इसी नाम से पुकारा भी गया है इसको। ये जो आपका टेस्ट था इसमें आपके थर्टी आइटम्स थे। मूल रूप से ऐसे बच्चों में जिनमें भाषा का प्रयोग या चिंतन या कहें बोध आदि का जो मेज़रमेंट करना होता था, बच्चों में ऐसे मेज़रमेंट करने के लिए इस टेस्ट को डेवलप किया गया था। और ये इसके जो भी आपके आइटम्स थे वो बढ़ते हुए क्रम में आपके सुसज्जित थे। यानी कहने का अर्थ है कि यहाँ पर जो भी आपकी आइटम रखे गए थे उनकी जो
लिमिटेशन थी, जो उनका चिंतन था, <clears throat> उसके आधार पे उन्हें सीक्वेंस में ही रखा गया था। उनका सीक्वेंस जो कहें कि असेंडिंग ऑर्डर में था। तो ये एक तरह से आपके जो इंडिविजुअल जो डिफरेंसेस थे उसको भी टेस्ट करने के लिए एडमिनिस्ट्रेट किया गया था और एक तरह से ये एक कहें तो इंडिविजुअली एडमिनिस्ट्रेटेड टेस्ट था। यानी जो भी इस को हम इंडिविजुअल चाहें तो इसका एडमिनिस्ट्रेट कर सकते हैं और इसका रिज़ल्ट हम ले भी सकते हैं। इसका संशोधन आपका 1908 में जब हुआ तो इसकी कुछ विशेषताएँ और बढ़ गई और उसमें कुछ नए जो एकांश हैं उनको रखा गया, जिसमें कि आपके कुछ ऐसे एकांश थे जिनसे कहें तो संतोषजनक उत्तर प्राप्त नहीं हो पा रहा था तो वैसी स्थिति में उन्होंने ऐसे एकांशों को कुछ को हटाया और कुछ नए एकांशों को उसमें जोड़ा। ये जो आपका टेस्ट था वास्तव में इंग्लिश में इसको कन्वर्ट किया था गोडार्ड ने और इसको अमेरिका में ही एडमिनिस्ट्रेशन के लिए यूज़ भी किया गया। साथ ही इसका यूज़ जो है आपके ऐसे जो मानसिक रूप से कमज़ोर बच्चे थे उनकी पहचान करने के लिए किया गया। तो कहें तो नैदानिक दृष्टिकोण से काफ़ी यूज़फुल रहा और इसकी लोकप्रियता भी आपकी दिन दूनी रात चौगुनी बढ़ती भी गई। इस संशोधन में जो स्टैनफोर्ड बिने थे उन्होंने इसकी प्रमुख विशेषता यही बताई कि इस बुद्धि लब्धि के संप्रत्य का सबसे पहली बार इसमें समावेश किया गया और इसमें दो फॉर्म थे, फॉर्म एल और फॉर्म एम। तो फॉर्म एल और एम जो था उसको संशोधित करके फिर उसी टर्म से टर्मन और मेरिल ने नया इसे बना दिया और उन्होंने इसका नाम रखा नया संशोधित स्टैनफोर्ड बिने टेस्ट। तो यहाँ ये जो टेस्ट था इसकी विशेषता वास्तव में यही थी कि इस ये काफ़ी स्टैंडर्डाइज था और इसमें कई बार चूँकि रिवीजन की गई तो इसकी वैलिडिटी और रियलिटी भी इसकी काफ़ी बढ़ गई। इस स्टैनफोर्ड जो मेज़रमेंट था इसके द्वारा लगभग आपके दो साल के बच्चों से लेकर के बाईस साल तक के बच्चों का मेज़रमेंट किया जा सकता था। यहाँ ग्यारह के महीने तक के जो आपके एडोलेसेंस पर्सन थे उनकी भी जो intelligence थी उसका भी मेज़रमेंट इसके द्वारा किया गया। और अगर हम इसके इक्विवेलेंट फॉर्म की बात करें तो इसका ये स्वरूप भी बनाए रखा गया। यानी कहने का अर्थ है कि ये आपके क्लिनिकल फ़ील्ड से लेकर के जो ऐसे बच्चे थे जो मेंटली रिटायर्ड पर्सन थे उनका भी मेज़रमेंट इसके द्वारा किया गया। और दो साल या ग्यारह महीने से लेकर के बच्चों का अगर मेज़रमेंट करना हो बाईस साल तक तो उनका भी मेज़रमेंट इस टेस्ट से किया गया। इस टेस्ट के द्वारा जो बच्चे थे उनमें कहें तो आपकी शॉर्ट टर्म्स मेमोरी का भी मेज़रमेंट हो रहा हो सकता था। आपकी क्वांटिटिव जो रीजनिंग थी उसका भी मेज़रमेंट किया जा सकता था। जो वर्बल्स जो आइटम थे उनमें इसीलिए संशोधन भी किया गया जिससे कि जो पर्सन है जिस पर एडमिनिस्ट्रेट किया जा रहा है उसकी
शॉर्ट टर्म्स मेमोरी या उसकी रिसोर्सनिंग जो एबिलिटी है उसका भी मेज़रमेंट किया जा सके। साथ ही इसमें कहें तो आपकी जो ठोस क्षमता थी या तरल विश्लेषणात्मक जो क्षमता थी, फ्लूइड जो एनालिटिक एबिलिटीज़ थी, तो उनका भी मेज़रमेंट करने के लिए इसको एडमिनिस्ट्रेट किया जा सकता था। तो यहाँ जो शाब्दिक चिंतन है, परमात्मक चिंतन है, इन सभी चिंतन का मेज़रमेंट करने के लिए इस टेस्ट को एडमिनिस्ट्रेट किया गया। लेकिन इसमें कुछ कहें तो जो साइकोलॉजिस्ट ने स्टडी किया उसमें उन्होंने कुछ इसका क्लिनिकल एवोल्यूशन भी देखा और उन्होंने ये बताया कि इसमें जो गुण हैं अन्य बुद्धि परीक्षणों की अपेक्षा काफ़ी अधिक हैं, लेकिन कुछ ऐसे भी सिचुएशन यहाँ पे क्रिएट हुई जिसमें कि इसकी वैधता और जो विश्वसनीयता है वो प्रमाणित हुई, लेकिन यहाँ पर मेजरमेंट जो किया गया इस परीक्षण के द्वारा उसमें कुछ कमियाँ भी दिखाई देने लगी। लेकिन इसमें कुछ कहें तो हल्की फुल्की ही परिसीमाएँ मिली। तो स्टैनफोर्ड की जो मेजरमेंट है काफ़ी लोकप्रिय इसी वजह से हुआ और इस परीक्षण में लोक प्रसिद्धि भी अधिक हुई। बिने साइमन ने इसको, जो ये टेस्ट था बिने साइमन का, इसको आज के अगर हम बात करें कि भारतीय अनुकूलन में तो इसे एस के कुलश्रेष्ठ के द्वारा इसे कन्वर्ट कर दिया गया है भारतीयों के लिए, स्पेशली जो हमारे इंडियंस हैं उनके अकॉर्डिंग इसको तैयार भी किया गया है।
यहाँ हम आपको बता दें कि स्टैनफोर्ड जो बिने टेस्ट था उसका कहें तो पहला दोष यही था कि उसके द्वारा जो वयस्क थे उनकी बुद्धियों का मेजरमेंट पूर्ण रूप से नहीं हो पा रहा था, जिससे कि वेक्सलर ने वयस्क की बुद्धि का मेजरमेंट करने के लिए 1939 में एक अलग से इंडिविजुअल टेस्ट जो है वो डेवलप किया, जिसे वेक्सलर बेलव्यू बुद्धि लब्धि मापनी कहा गया। इसमें आपकी शाब्दिक मापनी, क्रियात्मक मापनी कहें तो इन दोनों के द्वारा दो पार्ट में इसको डिवाइड किया गया, जिससे व्यक्ति की बुद्धि का मेजरमेंट किया जा सके। तो उन्होंने जो ये टेस्ट डेवलप किया, इस टेस्ट दोनों टेस्ट की अगर मैं बात करूँ, चाहे हम स्टैनफोर्ड बिने टेस्ट की बात करें चाहे वेक्सलर की बात करें, ये जो दोनों टेस्ट थे इनके द्वारा बालकों की कहें सामाजिक आर्थिक स्थिति, उसकी दशा के अकॉर्डिंग उनकी बुद्धि लब्धि का मेजरमेंट किया जा सकता था। यहाँ पर जो टेस्ट ऐसे किए गए जिनमें अभी मैंने कहा कि जो उच्च स्तरीय सामाजिक आर्थिक स्थिति थी या शैक्षिक जो क्षमता थी या जो स्तर था उसके आधार पे जो मेजरमेंट किया गया, उसमें ये देखा गया कि ऐसे बच्चे जो आपके उत्कृष्ट कोटि के हैं, आनुवंशिक या वातावरण उनको मिल रहा है, यानी कहने का अर्थ है कि ऐसे बच्चे जिनकी जिन्हें आनुवंशिकता और वातावरण दोनों का कहें तो उच्च स्तरीय प्रभाव मिल रहा है या उच्च स्तरीय प्रभाव के अंतर्गत उन्हें रखा जा रहा है, तो ऐसे बच्चे जो होते हैं उनका आईक्यू जो लेवल था वो काफ़ी बढ़ा हुआ मिला।
तो यहाँ वातावरण अच्छा मिलना ये ज़्यादा आवश्यक होता है, जिनके कारण जो बच्चे में आनुवंशिक जो कारक होते हैं, जो निहित होते हैं, जो उनकी क्षमताएँ उनकी आनुवंशिकता में मिली हुई होती हैं, उनको बाहर निकालने का काम जो वातावरण कर रहा है तो बच्चे की आईक्यू लेवल को बढ़ाने के लिए, उनकी बुद्धि लब्धि को बढ़ाने के लिए ये आवश्यक हो जाता है कि उन्हें अच्छा इन्वायरमेंट दिया जाए, ताकि जो उनके जेनेटिक फैक्टर है, उसका इफ़ेक्ट जो है वो सामने दिखाई दे। या कहने का अर्थ है कि यहाँ जो बच्चे में आनुवंशिक रूप से बुद्धि मिली हुई है, उसको बाहर निकालने के लिए, उसके निष्पादन के लिए, उसके परफॉर्मेंस के लिए अच्छा इन्वायरमेंट देना ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। तो यहाँ कुछ साइकोलॉजिस्ट ने इसका समर्थन भी किया कि अगर बच्चे को सही वातावरण दिया जा रहा है तो उसकी जो आनुवंशिक जो क्रियाएँ हैं या जो मेंटल एक्टिविटीज़ है जो उसको जीन्स के द्वारा बच्चे में मिली हुई हैं, वो उसका परफॉर्मेंस अच्छा कर सकता है। तो यहाँ ये हो सकता है कि जो उच्च स्तरीय जो बच्चे हैं, जिन्हें उच्च आर्थिक स्तर, जो उच्च सामाजिक स्तर के हैं या उच्च परिवारों में जन्म लिए हैं तो उनका बौद्धिक जो क्षमता होता है हाँ ये हो सकता है कि उनको जो उच्च शैक्षणिक चीज़ें होती हैं, वो उनको आसानी से प्राप्त हो जाती हैं। लेकिन ऐसे बच्चे जो आपकी ग्रामीण ग्रामीण स्थिति में रहने वाले हैं या उनकी जो स्थिति है वो उच्च स्तरीय नहीं है, उनका सामाजिक आर्थिक जो स्तर है वो निम्न स्तर का है। इसके बावजूद उनमें जो उच्च आकांक्षाएँ उनको रोका नहीं जा सकता, वो उन्हें एक्वायर कर ही लेते हैं। लेकिन इसके लिए सिर्फ आवश्यकता अगर है तो अच्छे वातावरण की, यानी वो जो उनमें कहें तो इन्वायरमेंटल फैक्टर है उसका इफ़ेक्ट अगर पड़ रहा है तो ऐसे बच्चे भी जो आपकी उच्च स्तरीय परिवारों से कहें कि हायर जो फैमिली है उससे अगर वो बिलोंग कर रहे हैं तो अगर उन्हें अच्छा ही सही इन्वायरमेंट नहीं मिल रहा है, अच्छा इन्वायरमेंट नहीं मिल रहा है तो उनकी भी जो आईक्यू लेवल होती है वो डैमेज होने लगती है। तो ऐसे सिचुएशन से बचने के लिए ये ज़रूरी है, साइकोलॉजिस्ट का जैसा कहना था कि वो उन्होंने जो स्टडी की उसमें ये मिला ही कि जो ऐसे बच्चे हैं जो ग्रामीणों से, ग्रामीण जो एरिया है, इन्वायरमेंट है या जो कल्चर है उससे अगर वो बिलोंग कर रहे हैं तो उनमें जो आनुवंशिक कारकों से मिली हुई जो उनकी बुद्धि लब्धि है उसको बाहर निकालने के लिए ज़रूरी है कि उनको वातावरण अच्छा मिले। तो अच्छे वातावरण का यहाँ पर मतलब सीधा है कि बच्चे को ऐसा इन्वायरमेंट दिया जाए कि उसकी जो आनुवंशिक कारक हैं, जो आनुवंशिक रूप से जो उसे बुद्धि मिली हुई है, उसका वो निष्पादन उत्तम रूप से कर पाए। इसके लिए ज़रूरी है कि बच्चे को वातावरण समुचित मिलना चाहिए, क्योंकि समुचित प्रकार का जो वातावरण है उसके मिलने से बालकों में जो निहित क्षमताएँ होती हैं उसका विकास कहें तो वांछित ढंग से हो पाता है। और व्यक्ति की जो भौगोलिक स्थिति है उसका भी अगर हम उसके बौद्धिक विकास के साथ अगर संबंध देखें तो व्यक्ति की जो भौगोलिक स्थिति है उसका विकास उसके कहें तो बौद्धिक विकास जो है भौगोलिक स्थिति में एक तरह से जो संबंध है वो काफ़ी घनिष्ठ है, क्योंकि ऐसे परिवार जो आपके गाँव में में रहते हों और छोड़ कर के फिर वापस नगर में आकर के बस गए हों या शहरों में आकर के बस जाते हैं तो उनके जो बच्चों की बुद्धि लब्धि होती है, उसमें क्रमिक कहें विकास दिखाई देने लगता है। ऐसे जो बच्चे होते हैं उनमें जो शैक्षणिक अवसर होते हैं या जो शैक्षणिक जो सामग्रियाँ होती हैं, वो उनको उत्तम रूप से कहें तो प्राप्त होने लगती हैं, जिससे कि उनको उसका लाभ मिलता है और उनकी बौद्धिक जो स्तर है, जो बौद्धिक लेवल है, वो काफ़ी बढ़ बढ़ जाता है।
अगर हम व्यक्तित्व विकास और बौद्धिक विकास इन दोनों की बात करें तो कुछ मनोवैज्ञानिक ने अपने जो रिसर्च की, उसके अनुसार उन्होंने बताया कि जो बौद्धिक क्षमता होती है, बौद्धिक क्षमता के विकास और ह्रास के साथ साथ व्यक्तित्व के विकास के जो कुछ गुण होते हैं, उसमें भी विकास और ह्रास देखने को मिल जाता है। यानी कहने का अर्थ है कि जो बौद्धिक क्षमता में विकास होता है, जो रिसर्च में ऐसा मिला है कि व्यक्ति में जो बौद्धिक क्षमता का विकास हो रहा है या बौद्धिक क्षमता में जो उसके ह्रास हो रहा है, वो उसके व्यक्तित्व के गुणों से संबंधित होता है। यानी व्यक्तित्व के जो कुछ गुण हैं, उनमें अगर विकास हो रहा है तो बौद्धिक क्षमता में भी विकास हो रहा है। व्यक्तित्व के कुछ ऐसे गुण हैं जिनमें ह्रास हो रहा है तो बौद्धिक क्षमता में भी ह्रास हो रहा है। तो इन दोनों का एक तरह से संबंध है। कुछ साइकोलॉजिस्ट ने जो रिसर्च की, उन्होंने कुछ बच्चों को इंक ब्लॉट टेस्ट जो रोशा इंक ब्लॉट टेस्ट की मैं यहाँ बात करना चाहूँगी। रोशा इंक ब्लॉट टेस्ट या टी ए टी टेस्ट यानी कहने का अर्थ है कि थेमेटिक परसेप्शन टेस्ट या स्टैनफोर्ड फोर्ड जो बीने टेस्ट था, उसको भी उन्होंने एडमिनिस्ट्रेट किया और जो बुद्धि के और व्यक्तित्व के कुछ गुण हैं, जो उनके बीच में एक तरह से कहें परस्पर जो निर्भरता है, उसकी स्टडी करने की कोशिश की। यानी बच्चों पर उन्होंने सबसे पहले रोशा इंक टेस्ट एडमिनिस्ट्रेट किया, फिर थेमेटिक परसेप्शन टेस्ट एडमिनिस्ट्रेट किया, इसके बाद उनके intelligence लेवल को मेजर करने के लिए उन्होंने स्टैनफोर्ड बिने टेस्ट को एडमिनिस्ट्रेट किया। इन सबके एडमिनिस्ट्रेशन के दौरान उन्होंने ये देखने की कोशिश की कि बुद्धि और व्यक्तित्व के जो गुण हैं, जो उनकी मेरिट्स हैं, उसमें क्या परस्पर निर्भरता है। तो इस निर्भरता का उन्होंने जो स्टडी किया, उसमें उन्होंने देखा कि ऐसे बालक जिनमें बुद्धि का विकास जो है, उसकी गति सबसे तेज थी, जिसमें शैक्षणिक उपलब्धि, प्रतिद्वंदिता और जिज्ञासा ये सब जिसमें अधिक मात्रा में पाए गए। यानी कहने का अर्थ है कि ऐसे बच्चे में जो बौद्धिक विकास थी, उसमें काफ़ी तेज तीव्रता से बढ़ रही थी। यानी ऐसे बच्चों का जो बौद्धिक विकास था, वो काफ़ी तेज था। जो शैक्षणिक उपलब्धि में आगे थे, जो कंपटीशन कर रहे थे, जिनमें कुछ किसी चीज़ को जानने की आंतरिक जिज्ञासा थी तो उन जिनमें ऐसी जिज्ञासा, ऐसी जो शैक्षणिक उपलब्धि प्राप्त करने की आंतरिक इच्छाएँ अधिक थी, उनमें बौद्धिक जो क्षमता थी या जो बौद्धिक विकास था, वो भी काफ़ी तीव्र पाया गया।
इसी आधार पे अगर हम सोटंग की बात करें तो 1958 ने उन्होंने 140 यानी 140 बच्चों के कहें अनुदैर्घ्य स्टडी की उन्होंने, अनुदैर्घ्य अध्ययन किया और उससे उन्होंने एक निष्कर्ष निकाला कि लगभग तीन से छः वर्ष की अवस्था में जो बच्चे होते हैं, तीन से छः वर्ष की जो अवस्था होती है, इसमें जो बच्चे होते हैं, ऐसे बच्चे अपने माता पिता की जो संवेगात्मक निर्भरता होती है, उनके समुचित बौद्धिक विकास के लिए हानिकारक होती है। यानी ज़रूरत से ज़्यादा माता पिता का ओवर प्रोडक्शन या उनके प्रति एग्रेशन या उनका अवॉइड करना, बच्चों का, बच्चों को अवॉइड करना तो ये जो कंडीशन होती है तो यहाँ पर ऐसी जो निर्भरता होती है बच्चों में, वो उनके बौद्धिक विकास को एक तरह से कहें तो अवरुद्ध करती है, रोक देती है। तो यहाँ ये कहा जा सकता है कि जो बौद्धिक विकास है उसका व्यक्तित्व के साथ एक तरह से घनिष्ठ संबंध है। यहाँ बुद्धि के संबंध में ये भी माना जाता है कि जो बुद्धि है, इसकी क्षमता का निर्धारण वास्तव में आनुवंशिकता के हाथों में होता है। यानी कहने का अर्थ है कि बच्चे में जो बुद्धि होती है, वो उसके आनुवंशिकी कारकों से संबंधित होती है। कुछ मनोवैज्ञानिकों ने इस पर शोध भी किया और उन्होंने अपने जो विचार दिए, उसमें उन्होंने बताया कि आनुवंशिकता के कुछ ऐसे साइकोलॉजिस्ट जो कहें तो पूर्णतः उन्हीं, उसी के समर्थक थे। उन्होंने ये बताया कि जो बुद्धि है वो वास्तव में आनुवंशिकता की ही then होती है। और गाल्टन की मैं बात करूँ तो उन्होंने बुद्धि के व्यक्तियों और उसमें जो साधारण बुद्धि में व्यक्तियों के व्यक्ति होते हैं, उनके पारिवारिक इतिहास का उन्होंने अध्ययन करना शुरू किया, जिसमें उन्होंने ये पाया कि अधिकांश जो बुद्धिमान व्यक्ति हैं, उनके पूर्वज भी बुद्धिमान और प्रतिष्ठित व्यक्ति थे। साथ ही जो साधारण बुद्धि के जो व्यक्ति थे, उनके पूर्वज भी बहुत कम ऐसे थे जिनकी जो बुद्धि तीव्र थी या उनकी बुद्धि की तीव्रता का कोई प्रमाण मिलता हो। तो यहाँ जो बुद्धि पर आनुवंशिकता का प्रभाव देखने के लिए जो स्टडी की गई, उसमें उन्होंने ट्विंस जो चिल्ड्रन थे, उनकी स्टडी की गई और इस एक प्रकार के जो नियंत्रित दशा में उनका अध्ययन भी किया गया। तो विभिन्न आपके वातावरण होने के बाद भी जो बुद्धि थी, उनमें समानता जुड़े बच्चों में दिखाई पड़ी और उतने ही आपके सगी भाई बहनों में भी दिखाई नहीं पड़ी। तो इस प्रकार की जो बुद्धि का मेज़रमेंट किया गया, उसमें समानता आपके सगे भाई बहनों में पाई जाती है और उतनी ही आपके दो भिन्न परिवारों के अगर बच्चे होते हैं उसमें नहीं मिलती है। तो यहाँ कहने का अर्थ है कि वर्ष ने भी जो स्टडी की, उसमें उन्होंने यही देखा कि जो असली घरों से अलग जो अन्य व्यक्तियों के घर में जो पले हुए हैं, यानी कहने का अर्थ है कि जो बच्चे अपने घरों में थे और जो अन्य घरों के थे, उन दोनों को अगर हम कंपेरिजन करें तो ये बुद्धि में अपने माता पिता की अपेक्षा, अपने वास्तविक जो माता पिता हैं उनसे अधिक मिलते हुए जुलते मिले।
यानी ऐसे बच्चे जो उनके अपने माता पिता थे, उनको अगर किसी दूसरे इन्वायरमेंट में भी रखा गया, ऐसे माता पिता हैं, उनके साथ बच्चे जो रह रहे हैं, उनको दूसरे इन्वायरमेंट में रखा गया ऐसे बच्चों को तो उनका जो बुद्धि था, जो जिन बच्चों के माता पिता को उनसे अलग कर दिया गया था, उनकी बुद्धि तो उनके माता पिता से ही ज़्यादा मिल रही थी। तो ये जो रिसर्च आपका कहें तो एक तरह से शो कर रहा है कि बुद्धि का आनुवंशिकता से एक बहुत गहरा संबंध होता है। गोडार्ड ने भी इसी दिशा में जो अध्ययन किया, उसमें भी उन्होंने यही पाया कि आपकी जो बुद्धि है, उसका संबंध आनुवंशिकता से घनिष्ठ रूप से है। और इसमें एक रिसर्च जो किया गया, उसमें एक सैनिक परिवार का अध्ययन किया गया, जिसमें एक मंद बुद्धि का मंद बुद्धि की जो स्त्री थी, उसका कहें तो एक संबंध जो था, किसी दूसरे व्यक्ति से था, जिससे कि कई संतानें आपकी उत्पन्न हुई। ये जो महिला थी, इसके कहें तो 400 वंशज जो थे हुए, उसमें आपके एक सौ तिरालीस मंदबुद्धि, छियालीस जो थे वो नैतिक स्तर के, और जो छब्बीस थे वो कहें तो जार्ज टाइप के थे, और आपके चौबीस शराबी थे, चार जो थे वो अपराधी प्रवृत्ति के थे, और तीन मिर्गी के रोगी निकले। तो यहाँ ये जो स्टडी हुई, इस स्टडी में आपके मिला यही कि एक दूसरी जो भद्र महिला के साथ विवाह किया गया था, उसके जो वंशज थे वो सामान्य कोटि के थे। यानी ऐसे तो यहाँ कहने का अर्थ है कि इस स्टडी में जो भद्र महिला थी, उसके जो उससे जो उपलब्ध आपके कुल के वंशज थे, जो चार सौ छियानवे वंशज थे, उसमें कोई भी मंद बुद्धि का नहीं था। लेकिन जो अभद्र प्रकार की महिला थी, जो पदभ्रष्ट महिला थी, उसके जो संबंध थे दूसरे व्यक्तियों से थे और उनसे जो आपके वंशज प्राप्त हुए, उनके वंशज में ऐसे व्यक्ति मिले जो कि आपके निम्न नैतिक स्तर के थे, वैश्याएँ थी, शराबी थी या अपराधी थे, तो उनमें ऐसे व्यक्तियों की कहें तो उत्पत्ति हुई थी। यहाँ ये जो स्टडी है यही शो कर दिया कि यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा आपकी आनुवंशिकता का प्रभाव व्यक्ति पर पड़ता ही है। और यहाँ जो भद्र महिला के साथ जो आपके बच्चे उत्पन्न हुए थे, उनके वंशज में मंद बुद्धि की जो संख्या थी वो नहीं थी या नहीं पाई गई। तो ये कहा जा सकता है कि आपके जो सामाजिक आर्थिक स्तर है, साथ ही सामाजिक जो संबंध है, व्यवसाय है, उसकी दृष्टि से भी आपके जो ऐसे बच्चे होते हैं जो आपके उच्च स्तरीय परिवारों से, यहाँ उच्च स्तरीय का अर्थ यहाँ पे नैतिकता से भी संबंधित है कि जो उच्च नैतिक स्तर के व्यक्ति होते हैं, जो उच्च आर्थिक सामाजिक संबंध से सब बिलोंग करने वाले व्यक्ति होते हैं, उनके यहाँ के जो बच्चे होते हैं वो काफ़ी कहें तो शार्प माइंडेड एक तरह से कह सकते हैं, वो शार्प होते हैं। साथ ही उनका जो बौद्धिक लब्धि स्तर होता है वो भी अगर बहुत अधिक जीनियस नहीं होंगे तो सामान्य स्तर के होते हैं, लेकिन उनमें निम्न नैतिक स्तर जो होता है वो आने की संभावनाएँ कम होती हैं। तो यहाँ अनुवांशिक क्षमताओं की अगर बात की जाए तो आनुवांशिक जो क्षमताएँ होती है वो स्वतंत्र रूप से अगर हम इसकी स्टडी करें तो स्वतंत्र अध्ययन में ये कहा जा सकता है कि वास्तविक अर्थ में जो ये संभव नहीं है कि अगर हम सिर्फ बात करें हेरिडिटिकल तो हेरिडिटिकल सिर्फ आपका इफ़ेक्ट नहीं पड़ता है। हाँ, इन्वायरमेंट का इफ़ेक्ट तो है ही, उसको अलग नहीं किया जा सकता। तो यहाँ जो अध्ययन मिली है इसमें वैधता आपकी यही है कि वैधता पाई भी गई है और यहाँ वैध कहने का ये मतलब है कि यहाँ आनुवांशिक कारकों का जो बुद्धि है उस पर प्रभाव अधिक पड़ता है, लेकिन पर्यावरणीय कारकों को हम इनकार नहीं कर सकते, यानी पर्यावरणीय जो कारक हैं उनको हम ये नहीं कह सकते कि इनका प्रभाव नहीं पड़ता है। इसीलिए जो भी आपकी ये स्टडी हुई हो उसकी उपलब्धि कहाँ तक वैध है ये कहना सही नहीं है। एक तरह से कठिन है कि हम कैसे कह दें कि आपकी ये जो स्टडी की गई है वो पूर्ण रूप से सही ही है या वैलिड ही है, क्योंकि बुद्धि पर आनुवांशिकता के प्रभाव को हम अस्वीकार नहीं कर सकते, लेकिन वातावरण के प्रभाव को भी अस्वीकार नहीं किया जा सकता। तो यहाँ ये कहा जा सकता है कि बुद्धि और आनुवांशिकता का तो एक तरह से घनिष्ठ संबंध है, लेकिन हम बुद्धि और आनुवांशिकता के इस संबंध को वातावरण को निकाल करके नहीं कर, बात कर सकते। तो यहाँ ये कहा जा सकता है कि बुद्धि पर वातावरण और, और, और जो आपकी आनुवांशिकता है दोनों का पूर्ण रूप से प्रभाव पड़ रहा है।